अस्सलामुअलैकुम। रेसिपी हब में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ पोटैटो वेजेस, जिसके लिए मैंने यहाँ पे पाँच मीडियम साइज़ के जो हैं आलू ले लिए हैं। इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है क्योंकि हम इसे पील के साथ ही जो है बनाएँगे तो हमें इसे अच्छे से वॉश करना बहुत ज़रूरी है। इसी के साथ यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप कॉर्नफ्लावर लिया है। वन फोर्थ कप मैंने ऑल पर्पस फ्लावर यानी कि मैदा लिया है। वन एंड हाफ़ टी स्पून मैंने रेड चिली फ्लेक्स ली हैं। यहाँ पे मैंने कोरिएंडर को फाइनली चॉप कर लिया है। एक टीस्पून मैंने गार्लिक पेस्ट और एक टीस्पून मैंने जिंजर पेस्ट लिया है। दो टीस्पून मैंने ऑरिगेनो यहाँ पे लिया है। नमक और मैंने यहाँ पे पानी लिया है। इसी के साथ हमें ऑयल की ज़रूरत पड़ेगी फ्राई करने के लिए। तो सबसे पहले हम आलूओं को इस तरह से वेजेस में कट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं, मैं इसे इस तरह से वेजेस में कट कर रही हूँ। पहले हमें इसे अच्छे से वॉश करना है, ताकि अगर कोई भी इसकी स्किन के ऊपर जो है इम्प्योरिटीज़ हों तो वो अच्छे से धुल जाएँ। इसके बाद इस तरह से वेजेस में कट करते हम जाएँगे और इसे पानी में हम रखते जाएँगे, क्योंकि अगर हम इसे यूँ ही रखेंगे तो इसका फिर कलर जो है वो काला पड़ जाएगा। तो जैसे जैसे हम यहाँ पे कट करते जा रहे हैं, उसे वैसे ही हम पानी में डुबोते जाएँगे। आप देख सकते हैं कितने परफेक्ट वेजेस हमारे तैयार हुए हैं। तो इन तमाम आलूओं को हम इसी तरह से वेजेस में कट करके इस तरह से एक बोल में हमने पानी ले लिया है। इस पानी में हम ऐड करते जाएँगे। इसका जो फ्लेवर होता है वो स्किन के साथ जब हम बनाते हैं तो बहुत ज़्यादा मज़े का लगता है। तो सारे पोटैटो के वेजेस हमने कट कर लिए हैं और इसे हमने इस तरह से पानी में डुबो दिया है। अब हम एक बार फिर से इन पोटैटोज़ को वॉश कर लेंगे। अच्छे से इसका पानी हम ड्रेन कर लेंगे ताकि जो भी स्टार्च है वो निकल जाए और इसे फिर से क्लीन वाटर से हम इस तरह सोक कर देंगे। यहाँ पे मैंने पानी को गर्म करने के लिए रखा था, जिसमें हम आलूओं को बॉईल करेंगे। तो इसमें मैं दो टीस्पून सॉल्ट ऐड कर रही हूँ और साथ ही साथ जो वेजेस हमने कट किए थे वो हम इसमें ऐड कर देंगे। इसे हमें पार बॉईल करना है।
तो आप देख सकते हैं धीमी आंच पर हमारे जो आलू हैं वो अच्छे से उबलने लगे हैं। हमें इसे बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, बस इतनी हद तक हमें इसे गलाना है ताकि ये अपने जो शेप में है वो बरकरार रहें और बस थोड़े बहुत वो गल जाएं। तो ओवरऑल हमने इसे 50% जो है वो कुक कर लिया है। तो आप देख सकते हैं ये थोड़े बहुत सॉफ्ट हुए हैं। जब हम इसे इस तरह कट कर रहे हैं तो ये अच्छे से कट हो रहे हैं, लेकिन इसका शेप जो है बहुत ज़्यादा जो है वो मशी नहीं हुए हैं। तो इस पॉइंट पर हम इन सारे वेजेस को जो है एक स्ट्रेनर में निकाल लेंगे। तकरीबन पाँच से छः मिनट हमने इसे धीमी आंच पर जो है अच्छे से बॉईल किया है और अब हम इसे इस तरह एक स्ट्रेनर में निकाल लेंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। आप देख सकते हैं मैंने सारे आलूओं को निकाल लिया है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। तोड़कर मैं आपको दिखा रही हूँ कि इसकी क्या जो है आलू की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। ये टूट भी रहे हैं, सॉफ्ट भी हुए हैं, लेकिन थोड़े से बस फर्म है। अब यहाँ पे इसकी कोटिंग हम तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने जो कॉर्नफ्लावर लिया था वो मैं ऐड कर दूंगी एक बोल में। इसी के साथ हम इसमें मैदा ऐड कर लेंगे। ये मैंने वन फोर्थ कप कॉर्नफ्लावर और वन फोर्थ कप मैदा लिया था। साथ ही साथ हम इसमें रेड चिली फ्लेक्स ऐड कर देंगे। ऑरिगेनो भी मैं इसमें ऐड कर दूंगी, इससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आपके पास मिक्स्ड हर्ब्स हैं तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से इन सारे सूखे मसालों को हम मिक्स करके इसमें कोरिएंडर भी ऐड कर देंगे। कटा हुआ हरा धनिया भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और यहाँ पे हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे। इसका जो बैटर होता है वो बहुत ज़्यादा थिक नहीं होता, थोड़ा रनी कंसिस्टेंसी में ही होता है। तो यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा मैंने पानी ऐड किया है। अब हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर देंगे। थोड़ा पानी से हमने इस बैटर को कंबाइन कर लिया। अब हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करके इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस जिंजर गार्लिक पेस्ट का भी जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है इन पोटैटो वेजेस में। तो अब हम इसका एक थिन बैटर तैयार कर लेंगे।
तो तकरीबन एक कप पानी मैंने यहाँ पे यूज़ किया है और यहाँ पे आलू जब ठंडे हो गए हैं तो हमने इस पर कॉर्नफ्लावर ऐड कर दिया है और इस तरह से हम बोल को ऊपर नीचे कर कर इस पोटैटोज़ को कॉर्नफ्लावर के साथ अच्छे से कोट कर लेंगे। थोड़ा सा और मैंने ऐड किया है और सारे पोटैटोज़ को इस तरह से हमने कॉर्नफ्लावर में कोट कर लिया है, जिससे कि बचा कुचा कोई भी अगर मॉइस्चर हो तो वो अब्जॉर्ब हो जाएगा और ये अच्छे से बैटर को जो है सोक कर लेंगे। यहाँ पे तेल हमने गर्म करने के लिए रख दिया है। जो बैटर हमने तैयार किया था उसमें मैं थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ स्वाद अनुसार। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल इसी तरह होनी चाहिए। अब हम इन पोटैटो वेजेस को एक एक करके इसमें डिप करते जाएँगे। एक्सेस बैटर को हम रिमूव करेंगे और इन वेजेस को हम डायरेक्ट जो है तेल में फ्राई करते जाएँगे। तेल को हमने धीमी आंच पर गर्म किया था और इसे हम अब फ्लेम को अब हम हाई कर देंगे। जैसे ही हमने आलूओं को ऐड किया हम फ्लेम को हाई कर देंगे। अब इन पोटैटोज़ को हमें डबल फ्राई करना है, यानी कि पहले हम तीन मिनट इन पोटैटोज़ को फ्राई करेंगे, इसे रिमूव करके दोबारा से इसे हम फिर फ्राई करेंगे, जिससे कि एक ये जो पोटैटो वेजेस हैं वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और डिलीशियस बनकर तैयार होंगे। तो एक टाइम यहाँ पे हमने फर्स्ट बैच को फ्राई कर लिया है, इसे मैंने रिमूव कर लिया है। आप देख सकते हैं जो कोटिंग है, जो सारे ऑरिगेनो रेड चिली फ्लेक्स हैं वो अच्छे से इस पर कोट हो चुके हैं। दूसरी बैच को भी हमने फ्राई कर लिया है। अब इस पॉइंट पर अगर आप इसे फ्रीज़ करना चाहते हैं तो आप इन पोटैटो वेजेस को फ्रीज़ कर सकते हैं। एक बार हमने इसे फ्राई कर लिया है, अब हम इसे चाहें तो फ्रीज़ कर सकते हैं। इस तरह एक डब्बे में मैंने थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डस्ट कर लिया है और इस पर जो पोटैटो वेजेस को मुझे फ्रीज़ करने हैं वो मैंने फ्रीज़ कर लिए हैं और जो रिमेनिंग पोटैटो वेजेस हैं उसे हम डबल फ्राई कर लेंगे। एक बार फ्राई हो चुके हैं तो अब दूसरी बार हमने इसे फ्राई कर लिए हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारे पोटैटो वेजेस जो हैं वो बिल्कुल बनके तैयार हैं। ये एक परफेक्ट रेसिपी है, आप पार्टीज़ में एक स्नैक के तौर पर इसे सर्व कर सकते हैं या यूं भी आप टी टाइम पर इसे बनाकर जो है एंजॉय कर सकते हैं। फ्रीज़ कर लेंगे तो और भी ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाएगा आपको इसे फ्राई करके खाने में। आप इसे केचप के साथ या फिर मेयोनीज़ के साथ आप इसे सर्व कीजिए, ये बहुत ज़्यादा डिलीशियस लगेंगे खाने में। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ आप लोगों से एक नई वीडियो के साथ। Thank you.